सांख्यिकी का केंद्रीय प्रवृत्ति की माप अर्थात मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, इसको पढ़ेंगे। इसके अंतर्गत माध्य माध्यिका बहुलक पूछे जाते हैं। आज हम इस वीडियो में माध्य पर चर्चा करेंगे। माध्य के अंतर्गत समांतर माध्य एएम, गुणोत्तर माध्य जीएम, हरात्मक माध्य एचएम, शुद्ध माध्य और सामूहिक माध्य के क्वेश्चन हम हल करेंगे और देखेंगे ये है क्या और इनके अंतर संबंध, इनमें संबंध क्या है वो भी देखेंगे। तो समांतर माध्य सबसे पहले, या माध्य जिसको कहते हैं, हमने जो लोग हमारा पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं वो सर्वप्रथम हमारा पहला वीडियो देखें, उसमें हमने आंकड़ों की व्यवस्थितीकरण के लिए तीन प्रकार की स्थिति बताई थी, इंडिविजुअल या व्यक्तिगत श्रेणी, डिस्क्रीट या असतत श्रेणी और कंटिन्यूअस या सतत श्रेणी। उसको देखने के बाद आपको ये नया नहीं लगेगा। तो यहाँ पर हम डायरेक्ट हल करेंगे, चूँकि हम बता चुके हैं इसके बारे में। तो व्यक्तिगत श्रेणी में अगर समांतर माध्य निकालना हो तो इसका सूत्र होता है एक्स बार या समांतर माध्य बराबर sigma x upon N. Sigma का अर्थ होता है योग, अर्थात ये जो मूल्य दिए गए हैं इनका अगर योग कर दें तो सिग्मा एक्स, ये एक्स है, ठीक, अगर इन सबको जोड़ दिया जाए तो ये सिग्मा एक्स निकल आएगा, ठीक है। और एन क्या है? मदों की संख्या, कुल मद कितने हैं, क्रम संख्या से ज्ञात हो रहा है कि सात मद हैं, ठीक है ना। तो ये मदों की संख्या हो गई, तो इस सूत्र में रख देंगे 140 बटा सेवन, भाग करेंगे 20, उत्तर आ जाएगा, ठीक है। ये समांतर माध्य व्यक्तिगत श्रेणी के लिए। अब डिस्क्रीट या असतत श्रेणी के लिए देखेंगे, इसका सूत्र है समांतर माध्य बराबर sigma F X upon sigma F. F क्या है? फ्रीक्वेंसी या बारंबारता है, ठीक है ना। वैल्यूज की बार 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 जो वैल्यूज आए हैं बारंबारता है एफ, ठीक है ना। सिग्मा एफ अर्थात बारंबारताओं का योग, ठीक, और सिग्मा एफ एक्स अर्थात एफ इंटू एक्स, एफ गुणते एक्स। तो ये असतत श्रेणी दी है, जैसे फाइव का बारंबारता सिक्स है, दस का बारंबारता चार है, फ्रीक्वेंसी चार है, इस ढंग से फ्रीक्वेंसी दी है। तो हमको चूंकि इस सूत्र से ज्ञात हो रहा है कि हमको एफ एक्स निकालना है, है ना, तो इसका अर्थ है एफ और एक्स का गुणा करना होगा, एफ और एक्स का गुणा करना होगा, ठीक है ना। तो इसके लिए एक कॉलम और हम बनाएंगे एफ एक्स का, है ना, एफ एक्स का एक कॉलम और बनाएंगे और इन सब में मल्टीप्लाई करेंगे तो इस तरह से आ जाएगा। एफ इंटू एक्स, पाँच का छः से गुणा तीस, दस का चार से गुणा चालीस, पंद्रह का पाँच से गुणा पचहत्तर, इस ढंग से एफ एक्स आ जाएगा। एफ एक्स को हम पूरे को यो जोड़ लेंगे तो हमारा सिग्मा एफ एक्स आ जाएगा। इसी तरह फ्रिक्वेंसियों को जोड़ लेंगे तो ये हमारा सिग्मा एफ आ जाएगा। इसी को हम इस सूत्र में रख देंगे। सिग्मा एफ एक्स कितना आ रहा है चार सौ पंद्रह, सिग्मा एफ कितना आ रहा है पच्चीस, चार सौ पंद्रह पाँच पच्चीस, अर्थात तिरासी बटे पाँच, सोलह सही तीन बटे पाँच, ये हमारा उत्तर आ जाएगा सरलता से। अब सतत श्रेणी या कंटिन्यूअस सीरीज में देखेंगे। ये क्लास इंटरवल दिया है जीरो टू टेन, बारंबारता दी है एफ, फ्रीक्वेंसी सिक्स, दस से बीस चार है, बीस से तीस पाँच है, इस ढंग से। यहाँ भी वही सूत्र अप्लाई करेंगे। अर्थमेटिक मीन मतलब समांतर माध्य बराबर sigma F X upon sigma F, sigma F X upon sigma F. लेकिन हमको यहाँ पर एक्स ज्ञात नहीं है तो एक्स ज्ञात करना होगा, ठीक है ना। एक्स नहीं ज्ञात है तो एक्स ज्ञात करना होगा। तो एक्स ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, सर्वप्रथम प्रत्येक क्लास का मध्य बिंदु ज्ञात करेंगे जो एक्स कहलाएगा। तो एक्स ज्ञात करने के लिए, मध्य बिंदु ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, L one plus L two upon two, अर्थात एल वन क्या है यहाँ पर, वो किसी क्लास का निम्न सीमा है, और एल टू क्या है, किसी क्लास की उच्च सीमा है। निम्न सीमा जैसे इस क्लास में देखते हैं तो निम्न सीमा क्या है, जीरो है, उच्च सीमा दस है, इन दोनों का योग अपान दो, ये मध्य बिंदु हो जाएगा। तो इसकी वैल्यू यहाँ पर x में पुटअप कर देंगे, है ना। तो दस प्लस जीरो अपान टू कितनी हो जाएगी, फाइव, है ना। इसी तरह बीस धन तीस अपान दो पंद्रह, ठीक। तो इस ढंग से हमको x प्राप्त हो जाएगा। फिर इस हमको एफ एक्स ले आना है तो f और x का गुणा कर देंगे, एफ एक्स आ जाएगा। उसके लिए एक कॉलम बनाना पड़ेगा एफ एक्स के लिए, ठीक। यहाँ पर ऐड कर देंगे तो हमको सिग्मा एफ एक्स ज्ञात हो जाएगा, है ना। तो जब हम ये कर लेंगे तो क्लास को भूल करके इसको हम भूल जाएंगे, क्लास इंटरवल को। फिर हम डिस्क्रीट श्रेणी जैसे हमने असतत श्रेणी में निकाला था उसी तरह हल कर लेंगे। तो इस तरह से कुछ बनेगा, जीरो से दस छः जीरो, ये देखिए ये हमारा मध्य बिंदु हमने ज्ञात कर लिया सबका, ठीक है ना। जीरो से दस, दस से बीस का मध्य बिंदु पंद्रह, बीस से तीस का पच्चीस, इस ढंग से ज्ञात कर लिया, ठीक है ना। और इन सब का एफ और एक्स का गुणा कर दिया तो हमको एफ एक्स ज्ञात हो गया, ठीक।
एफ एक्स ज्ञात हो गया। अब हमको क्या चाहिए? सिग्मा एफ एक्स चाहिए, तो हमने एफ एक्स को जोड़ लिया सबको, तो सिग्मा एफ एक्स प्राप्त हो गया। इसी तरह बारंबारताओं का योग सिग्मा एफ प्राप्त हो गया। अब कुछ नहीं करना है, सूत्र में लिख देना है 705 अपान 25, ठीक है ना, बराबर अट्ठाईस दशमलव दो। ठीक है, ये आ गया उत्तर। समांतर माध्य कितना हो गया इस कंटिन्यूअस सीरीज का? अट्ठाईस दशमलव दो। अब हम शुद्ध माध्य के लिए देखेंगे, जो दूसरे प्रकार का माध्य जो पूछा जाता है, शुद्ध माध्य पूछा जाएगा। इसमें क्या किया जाता है कि जब कई आंकड़ों को एक साथ जोड़ा जाता है, यदि उनमें से कोई मद गलती से लिख दिया जाए, जैसे कि कई लोगों के प्राप्तांक अगर जोड़े जाएं किसी परीक्षा में, अगर किसी का प्राप्तांक उसमें गलत हो जाए, गलती से कुछ और लिख दिया जाए, तो हमको अशुद्ध माध्य प्राप्त हो जाएगा, उसका अशुद्ध योग योग प्राप्त हो जाएगा, ठीक है ना। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, अगर शुद्ध माध्य पूछा जाए ऐसे में तो अशुद्ध माध्य माइनस अशुद्ध मद माइनस शुद्ध मद अपान मदों की संख्या, ये सूत्र या तो हम अपनाएंगे या तो गणना विधि जो हम आपको बताएंगे, दोनों मेथड से आप सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम प्रश्न देखेंगे तो अपने आप समझ में आ जाएगा। 20 व्यक्तियों की मासिक आय का औसत रुपए पाँच हजार पाया गया। 20 व्यक्ति हैं, अर्थात मदों की कुल संख्या 20 हो गई। उनकी मासिक आय का औसत कितना है? पाँच हजार रुपया है। बाद में पता चला कि एक व्यक्ति की मासिक आय चार हजार रुपये के स्थान पर छह हजार ले लिया गया, अर्थात ये जो पाँच हजार औसत आया था वो अशुद्ध हो गया, ये अशुद्ध था। तो शुद्ध मासिक औसत आय कितनी होगी? ठीक, तो जैसा हमने आपको बताया, शुद्ध माध्य अगर ज्ञात करना हो तो अशुद्ध माध्य माइनस अशुद्ध मद माइनस शुद्ध मद अपान मदों की संख्या। तो यहाँ पे अशुद्ध माध्य कितना दिया है? रुपए पांच हजार, है ना। अशुद्ध मद कितना है? छह हजार रुपए गलती से ले लिया गया स्थान पे, है ना। और लेना कितना चाहिए था? शुद्ध मद कितना होता? चार हजार होता। ठीक, तो इसी को हम सूत्र में पुटअप कर देंगे, अशुद्ध माद माइनस अशुद्ध मद माइनस शुद्ध मद अपान मदों की संख्या। तो अशुद्ध मद कितना है? अशुद्ध माध्य कितना है? पाँच हजार। अशुद्ध मद कितना है? छह हजार। शुद्ध मद कितना था? चार हजार। मदों की संख्या कितनी थी? बीस। ठीक है ना। इसको सॉल्व करेंगे, छह हजार में से चार हजार गए दो दो हजार, और बीस से भाग करेंगे सौ आ जाएगा, है ना। पाँच हजार में से सौ घटाएंगे उनचास सौ, ये उत्तर आ जाएगा।
इसको हम दूसरे मेथड से भी कर सकते हैं। दूसरा मेथड कैसे यूज़ करेंगे? देखिए 20 व्यक्तियों की औसत आय दी हुई है, 20 व्यक्तियों की औसत आय दी हुई है। हमने बताया था कि औसत का इस्तेमाल सांख्यिकी में और गणित में होगा ही होगा हर जगह। तो आ गया देखिए, 20 व्यक्तियों की औसत आय 5000 दी है, तो 20 व्यक्तियों की कुल आय कितनी हो जाएगी? 20 गुणते 5000। ये कहाँ से आया? जो लोग नहीं जानते हैं एक बार ध्यान से देखें। देखिए 20 व्यक्तियों की औसत आय 5000, अर्थात अगर 20 व्यक्तियों की कुल आय x है तो उनकी औसत आय कितनी होगी? एक्स अपान बीस होगी, जो कि कितनी दी हुई है? 5000 दी हुई है, है ना। तो कुल आय कितनी हो जाएगी? 20 गुणते पाँच हजार। वही यहाँ पर हमने डायरेक्टली किया हुआ है, 20 गुणते पाँच हजार बराबर एक लाख। तो ये कुल आय कितनी है जोड़ने पर? एक लाख। लेकिन चूंकि पाँच हजार जो है वो अशुद्ध औसत आय थी, तो शुद्ध आय कब आएगी? जब हम सही जो मद था उसको जोड़ेंगे और जो गलत मद था उसको, जो अशुद्ध मद था उसको घटा देंगे। तो दस एक लाख में से छः हजार घटा देंगे जो कि अशुद्ध था, और जो शुद्ध था उसको जोड़ देंगे चार हजार को, तो ये अट्ठानवे हजार कुल शुद्ध आय आ जाएगी। अब जब शुद्ध आय आ गई तो शुद्ध औसत आय कितनी आ जाएगी? कुल आय अपान मदों की कुल संख्या अट्ठानवे हजार अपान बीस, कितना आ गया आंसर? उनचास सौ। तो इस ढंग से भी आप कर सकते हैं, दोनों में से किसी एक तरीके का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अगला समूह माध्य पूछा जाता है, ग्रुप्ड Mean. दो समूह दिए रहते हैं, उनको मिलाकर तीसरा समूह जो होता है उसका औसत माध्य पूछा जाता है, या इसको इधर उधर करके प्रश्न पूछे जाते हैं। सारे प्रश्न हम इसी में देख लेंगे। जैसे एक समूह दिया हुआ है, समूह वन, इसमें संख्या दी हुई है एन वन और औसत दिया है इसका एक्स वन बार। इसी तरह समूह टू है, इसमें संख्या मदों की एन टू दी है और औसत कितना दिया गया है एक्स टू बार। तो इनको मिलाने पर जो समूह होगा उसकी कुल संख्या कितनी होगी? एन बराबर N one plus N two होगा, है ना। कुल संख्या तो वही रहेगी, इन दोनों का जोड़। तो औसत कितना हो जाएगा? औसत के लिए सूत्र है, इसको आप पढ़ लीजिए, उसको आ, याद कर लीजिए, ठीक। ऐसे सवालों के लिए ये सूत्र आप तैयार कर लीजिए। यहाँ पर जो कुल, जो बड़ा समूह होगा उसका औसत क्या होगा? एक्स डबल बार लिख सकते हैं इसको, बराबर N one X one bar plus N two X two bar upon N one plus N two, अर्थात पहले समूह में मदों की संख्या गुणते पहले समूह का औसत, ठीक, प्लस दूसरे समूह में मदों की संख्या इंटू दूसरे समूह का औसत upon N one plus N two, अर्थात समूह दोनों समूह को मिलाकर जो संख्या है मदों की कुल उसका मान। या इसको यदि इसका गुणा इसे कर दिया जाए तो यह सूत्र इस ढंग से भी आप लिख सकते हैं, into N one plus N two बराबर ये वैल्यू, है ना। तो इस ढंग से भी आप लिख सकते हैं। आगे सवालों में आप देखेंगे कि इस, इसका भी उपयोग होगा, इसलिए मैं इसको बता रहा हूं। बाकी इस सूत्र को आप लिख लीजिए। आइए प्रश्नों को देखते हैं। पचास छात्रों के एक समूह को प्राप्त अंकों का औसत पैंतालीस है। एक समूह है, पचास छात्र हैं, मतलब एन वन कितना हो गया, पचास हो गया। प्राप्त अंकों का औसत अर्थात एक्स वन कितना हो गया, पैंतालीस हो गया। दूसरा समूह दिया उसमें तीस विद्यार्थियों को प्राप्त अंकों का औसत पचपन है, अर्थात एन वन एन टू तीस हो गया और एक्स टू कितना हो गया, पचपन हो गया। तो कुल छात्रों का औसत अंक ज्ञात करिए, इसी सूत्र में रख देंगे। कुछ कुल छात्रों का औसत अंक कितना हो जाएगा, N one X one plus N two X two upon N one plus N two. N one की वैल्यू, एक्स वन की वैल्यू, एन टू की वैल्यू, एक्स टू की वैल्यू। तो इस तरह एक्स की वैल्यू उसमें सूत्र में पुटअप कर दीजिए सीधे सीधे, पचास इंटू पैंतालीस, एन टू तीस, एक्स टू पचपन, ठीक है, अपान पचास प्लस तीस, ठीक। इसको हल कर लेंगे, अड़तालीस दशमलव पचहत्तर ये उत्तर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, दूसरे मेथड से भी कर सकते हैं इसको। जैसे मैंने बताया कि जब कुल अंक औसत अंक दिया है तो कुल अंक निकाला जा सकता है। तो पचास छात्रों का कुल अंक कितना हो जाएगा, पचास गुणते पैंतालीस, ठीक है ना, बाईस सौ पचास। तीस छात्रों का कुल अंक कितना आ जाएगा, तीस गुणते पचपन अर्थात सोलह सौ पचास। तो अस्सी छात्रों के कुल अंक कितने आ जाएंगे, इन दोनों को जोड़ लेंगे तो कुल अंक आ जाएंगे उनतालीस सौ। इसका औसत निकाल लेंगे, कुल अंक था ये, औसत निकाल लेंगे तो उनतालीस सौ पाँच अस्सी बराबर अड़तालीस दशमलव पचहत्तर। इस ढंग से भी किया जा सकता है, लेकिन आप इसी से करिए, सूत्र से करिए, सरलता होगी आपको, है ना। कोई भी प्रश्न आएगा तो आप हल कर लेंगे। अगला प्रश्न है, एक कक्षा में अस्सी विद्यार्थियों का औसत अंक अड़तालीस दशमलव पचहत्तर है। इस कक्षा के लड़कों के औसत अंक पैंतालीस हैं और लड़कियों के औसत अंक पचपन है। तो इस कक्षा के लड़के एवं लड़कियों की संख्या ज्ञात करिए। यहाँ भी वही है, दो समूह हैं और एक बड़ा समूह है, वो दिया गया है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, जब ऐसा प्रश्न आएगा तो उसमें इसी सूत्र का इस्तेमाल आप करेंगे, ठीक है। इसलिए इस सूत्र को याद कर लीजिए आप। तो यहां पर क्या दिया है, ये हाँ अस्सी विद्यार्थियों का औसत अंक अड़तालीस दशमलव पचहत्तर। यहाँ पर कुल विद्यार्थियों का औसत अंक दे दिया गया है, वहाँ हमको निकालना रहता था, यहाँ पर पहले से दे रखा है। इस कक्षा के लड़कों के औसत अंक 45 और लड़कियों के औसत अंक 55 है, तो इस कक्षा के लड़के और लड़कियों की औसत संख्या ज्ञात। यहाँ पर एन वन और एन टू नहीं दिया हुआ है, बल्कि एन दिया हुआ है। तो ऐसे सवालों में आप क्या करेंगे, एन वन को एक्स मान लेंगे, अर्थात छात्रों की संख्या एक्स मान लिया। जब छात्रों की संख्या एक्स मान लेंगे और टोटल कितने हैं, अस्सी हैं, दिया हुआ है कक्षा में अस्सी विद्यार्थी हैं, छात्र एक्स हो गए तो छात्राएँ कितनी हो गई, मतलब लड़कियाँ कितनी हो गई, अस्सी माइनस एक्स। ठीक, तो बस इसी सूत्र में रख दीजिए। फिर एन वन की वैल्यू मिल गई आपको, औसत है कितना, पैंतालीस दिया हुआ है। एन टू की वैल्यू अस्सी माइनस एक्स, तो एक्स टू औसत कितना दिया है, पचपन दिया हुआ है, है ना। तो इस सूत्र में रख दीजिए अड़तालीस दशमलव पचहत्तर टोटल का जो औसत है बराबर ये हो गया। अब अस्सी का गुणा इसमें कर लेंगे तो ये आ जाएगा अस्सी गुणते अड़तालीस दशमलव पचहत्तर एक्स इंटू फोर्टी फाइव, अस्सी minus x into fifty five. इसको हल करेंगे, उनतालीस सौ इधर आ जाएगा, ये पैंतालीस एक्स, अस्सी गुणते पचपन चौवालीस सौ माइनस पचपन एक्स, यहाँ पर ten x equal to five hundred आ गया, एक्स इक्वल टू फिफ्टी आ गया। एक्स क्या माना था आपने, लड़कों की संख्या एन वन, तो एन टू कितना आ गया, अस्सी टोटल में से पचास को हटा देंगे तो लड़कियों की संख्या आ जाएगी तीस, तो लड़कियों की संख्या तीस आ गई, लड़कों की संख्या पचास आ गई। समझ में आ गया होगा आपके। अब अगला प्रश्न देखते हैं। किसी कक्षा के विद्यार्थियों का औसत अंक अड़तालीस दशमलव पचहत्तर है, इस कक्षा के लड़कों का औसत अंक पैंतालीस और लड़कियों का औसत अंक पचपन है, तो उस कक्षा में लड़कों एवं लड़कियों का प्रतिशत ज्ञात करें। मैंने वही प्रश्न बार-बार पूछा है अलग-अलग ढंग से। तो यह तरीका आप देखिए, यहाँ पर क्या न तो टोटल एन दिया है, न तो हमको एन प्राप्त मा-, मालूम है, न तो एन वन मालूम है, न तो समूह वन में संख्या कितनी है मालूम है, न तो समूह टू में एन, अ, संख्या मालूम है, न एन न एन मालूम है, न एन वन मालूम है, न एन टू मालूम है। और यहाँ पर क्या पूछा गया है, प्रतिशत पूछा गया है। प्रतिशत का अर्थ क्या होता है, सौ में कितना है ना, सौ में कितना। तो ठीक है, तो हम क्या करेंगे, टोटल को सौ मान लेंगे। जब टोटल को सौ मान लेंगे तो जो हमारा वैल्यू आएगा एन वन और एन टू का, वो सौ में चूँकि होगा तो उसको हम प्रतिशत मान लेंगे, वो वही हमारा प्रतिशत मान होगा, ठीक है ना। तो एन को सौ मान लिया, माना लड़कों की संख्या एक्स है, अर्थात एन वन एक्स है, टोटल सौ था, एन वन एक्स मान लिया तो लड़कियों की संख्या कितनी हो जाएगी, सौ माइनस एक्स हो जाएगी।
अब उसी सूत्र में जो हमने बताया था, चाहे इसमें रख लीजिए चाहे इसके बाद जो हमने बताया था, ठीक, डायरेक्टली करते हैं इसको। सौ इंटू अड़तालीस दशमलव पचहत्तर हो जाएगा। ये आपको समझ में आ रहा है कि नहीं? हमने डायरेक्ट एक स्टेप बढ़ा कर लिख दिया है, ठीक, तो समझ में आ गया होगा आपके। दो सवाल हमने पीछे हल किए हैं। सौ यहाँ पर होता है ना, इसका हमने अड़तालीस दशमलव पचहत्तर में गुणा कर दिया तो इधर आ गया, ठीक है, सिंपल सी प्रक्रिया है। तो ये अड़तालीस सौ पचहत्तर आ गया बराबर पैंतालीस एक्स, इसको एक्सपेंड किया हमने। हल करने के बाद एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्सटी टू पॉइंट फाइव आ गई। ये सौ में आ रही है तो यही प्रतिशत हो गया हमारा लड़कों का प्रतिशत। तो लड़कियों का प्रतिशत ज्ञात करने के लिए सौ में से बासठ दशमलव पाँच घटा देंगे, सैंतीस दशमलव पाँच लड़कियों का प्रतिशत आ गया। इस प्रश्न में अगर पूछा जाता लड़कों का प्रतिशत कितना है तो आप बासठ दशमलव पाँच प्रतिशत बताते, लड़कियों का प्रतिशत कितना है सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत बताते। अगर दोनों का अलग अलग पूछा जाता तो बासठ दशमलव पाँच और सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत क्रमशः आप बता देते। तो यह प्रश्न अब अगली अगला हम माध्य जो है हरात्मक माध्य देखते हैं। इसका प्रयोग कब किया जाता है हरात्मक माध्य का, हार्मोनिक Mean का? इसका प्रयोग औसत गति ज्ञात करने के हेतु किया जाता है। जब औसत गति ज्ञात करनी हो, ठीक, कोई वस्तु या कोई व्यक्ति जब कई टुकड़ों में अपनी गति संपन्न करता है, ठीक, जैसे इलाहाबाद से बनारस गया, बनारस से इलाहाबाद आया, या इलाहाबाद से दिल्ली गया, फिर दिल्ली से मथुरा गया, इस ढंग से कई टुकड़ों में अपनी गति तय करता है, अलग-अलग चाल से, अलग-अलग गति से, ठीक, दूरी तय करता है। तो यहाँ पर हम जब औसत गति निकालते हैं तो उसके लिए हम हरात्मक माध्य का प्रयोग करते हैं। हरात्मक माध्य का सूत्र होता है n upon one upon x one plus one upon x two plus इस ढंग से जितने मद हैं उतना वन अपान एक्स एन, जहां पर एन क्या है वो सर्वेक्षणों की संख्या है, मतलब कितने टुकड़ियों में वो गति अपनी तय करता है, और ये हर टुकड़ी में कितना कितना उसका गति रहा है ना, वो यहाँ पर x one x two x n से डिनोट करते हैं प्रत्येक सर्वेक्षण की गति, ठीक। तो आइए हल करते हैं एक प्रश्न इसी पर आधारित। कोई रेलगाड़ी दिल्ली से इलाहाबाद 30 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जाती है और 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से वापस आ जाती है, तो औसत गति ज्ञात करें। औसत गति ज्ञात करने के लिए हरात्मक माध्यम ने बताया गति दी हुई है दो, औसत गति हमको ज्ञात करनी है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एन अर्थात सर्वेक्षणों की संख्या, टुकड़ी जित-, जितनी टुकड़ियों उसने गति करी, यहाँ पे एक बार दिल्ली से इलाहाबाद जाता है और फिर इलाहाबाद से दिल्ली वापस आ जाता है, अर्थात दो, एन बराबर क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा।
दिल्ली से इलाहाबाद 30 किलोमीटर प्रति घंटा में जाता है, अर्थात एक्स वन तीस हो जाएगा। और इलाहाबाद से दिल्ली वापस आता है 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से, अर्थात वन अपान सिक्सटी हो जाएगा, एक्स टू सिक्सटी हो जाएगा। इसी को हल कर लेंगे तो कितना हो जाएगा ये, ये two upon three upon sixty हो जाएगा, तो ये सिक्सटी ऊपर चला जाएगा। हाँ, कितना उत्तर आ जाएगा आपका, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, अब ज्यामितीय मान देखते हैं। हरात्मक माध्य आपको समझ में आ गया होगा, और भी प्रश्न ढेर सारे जो भी एग्जाम्स में आए हैं सब हम करवा देंगे, चिंता मत करिए आप, बस आपको समझ में आना चाहिए, यही मेरा ध्येय है। अब ज्यामितीय मान, ज्योमेट्रिक Mean, जब कई मद दिए हों इस ढंग से X one, X two, X three, X four, X five, इस ढंग से एक्स एन तक दिया हो, तो ज्योमेट्रिक मान जो होता है, तो ज्योमेट्रिक Mean क्या हो जाएगा, रूट का यहाँ पर एन होगा और ये सभी का गुणा, जितने मद हैं उनका गुणा, और जितने मद रहेंगे एन के रूट में वो आप लिखेंगे। ठीक, जैसे उदाहरण के रूप में जैसे पाँच, आठ, दस, बारह ये चार मदें दी हुई हैं, चार वैल्यूज दी हैं, तो इसका जो गुणोत्तर श्रेणी, जो ज्यामितीय मान आप निकालेंगे, ज्यामितीय मान, तो क्या हो जाएगा, चार के रूट में पाँच गुणे आठ गुणे दस गुणे बारह, सबका गुणा कर देंगे तो ये उत्तर हमारा आ जाएगा चार के रूट में अड़तालीस सौ। ये हमारा उत्तर हो जाएगा। इसको और सरल कर सकते हैं। इसके लिए हम क्या करते हैं, जितना, जितने का रूट होता है, ठीक, उतना अगर अंदर कोई संख्या मिल जाए हमको, उतना गुणनखंड मिल जाए किसी एक संख्या का, तो उसको हम बाहर निकाल सकते हैं। तो केवल दो, दो है ऐसी संख्या जिसके चार हमको गुणनखंड मिल गए, है ना, तो इसको हम बाहर निकाल सकते हैं। और कोई भी ऐसा नहीं जो चार बार जिसका गुणा हमको मिले अंदर, है ना। तो ये उत्तर हमारा कितना आ गया, दो बाहर निकाल लेंगे, दो चार के रूट में तीन सौ, ये हमारा उत्तर हो गया। ज्योमेट्रिक Mean का प्रयोग आर्थिक जगत के आंकड़ों में औसत वृद्धि दर ज्ञात करने हेतु किया जाता है। इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है? आर्थिक जगत के आंकड़ों में औसत वृद्धि दर ज्ञात करने हेतु किया जाता है। जैसे एक उदाहरण देखिए, किसी कंपनी का शुद्ध लाभ पहले वर्ष में 20% और दूसरे वर्ष में 30% की दर से बढ़ा हो, तो दोनों वर्षों की औसत वृद्धि दर ज्ञात करें।
शुद्ध लाभ दिया हुआ है, पहले वर्ष में 20 प्रतिशत बढ़ा और दूसरे वर्ष में 30 प्रतिशत के दर से बढ़ा, तो दोनों वर्षों की औसत वृद्धि दर ज्ञात करनी है। इसके लिए हम मानते हैं कि शुरुआती जो वृद्धि रही, जो लाभ रहा, वो 100 रहा, ठीक है ना। तो 20 प्रतिशत वृद्धि का अर्थ कितनी वृद्धि हुई, कितना हो गया, 120 हो गया। इसी तरह 30 प्रतिशत वृद्धि की, वृद्धि का मतलब 100 में 30 प्रतिशत, 100 का 30 प्रतिशत कितना होगा, 30 होगा। इसको जोड़ देंगे तो वृद्धि हमको मालूम चल जाएगी 130। तो ये हमको वैल्यू पता चल गई। जब हमको दोनों वैल्यू पता चल गई तो हम ज्योमेट्रिक मान, ज्यामितीय मान आसानी से निकाल लेंगे सूत्र के द्वारा, ठीक है ना। दो के रूट में दो मदे हैं, दो के रूट में 120 गुणते 130, ठीक। इसको हल कर लेंगे, इसका रूट कितना हो जाएगा, एक्स, ये प्रतिशत नहीं होगा, सॉरी, एक सौ चौबीस दशमलव आठ नौ नौ, ये ज्यामितीय मान हमारा आ जाएगा, है ना। तो ये वृद्धि दर है, ये औसत वृद्धि है, सॉरी ये औसत वृद्धि है एक सौ चौबीस दशमलव आठ नौ नौ है, है ना। जब एक सौ चौबीस दशमलव आठ नौ नौ है और शुरुआती जो लाभ था कितना था, 100 था, तो कुल वृद्धि कितनी हुई, इसमें से इसको घटा देंगे, कितना आ जाएगा, चौबीस दशमलव आठ नौ नौ प्रतिशत, ये उत्तर आ जाएगा, ठीक। तो ये ज्यामितीय मान हो गया। अब समांतर माध्य, हरात्मक माध्य और गुणोत्तर माध्य में क्या संबंध होता है वो देख लीजिए। जो समांतर माध्य होता है वो गुणोत्तर माध्य से अधिक होता है और गुणोत्तर माध्य हमेशा हरात्मक माध्य से अधिक होता है। अर्थात यदि दो संख्याएँ दी हों या कई संख्याएँ दी हों, ये पूछा जाए कि इसमें समांतर माध्य बड़ा होगा कि गुणोत्तर माध्य बड़ा होगा कि हरात्मक माध्य बड़ा होगा, तो यही सूत्र का उपयोग आप करेंगे। सबसे बड़ा समांतर माध्य होगा, फिर गुणोत्तर माध्य होगा और फिर हरात्मक माध्य होगा, है ना। प्रश्न ऐसा ही पूछा जा सकता है कि इसमें जो सेट दिया गया है इसमें से कौन सा सेट सही हो सकता है, तो उसमें आप अनु ऑप्शन को जब देखेंगे उसमें आप देखेंगे जिसमें, जिस सेट में समांतर माध्य बड़ा होगा सबसे, वही सेट उत्तर होगा आपका। यदि समांतर माध्य बड़ा है तो फिर आप गुणोत्तर माध्य देखेंगे, ठीक। गुणोत्तर माध्य अगर हरात्मक माध्य से बड़ा होगा तभी, तो इस ढंग से आप सवाल हल करेंगे। दूसरा सूत्र क्या होता है, ज्यामितीय मान का होल स्क्वायर बराबर समांतर माध्य गुणते गुणोत्तर हरात्मक माध्य, अर्थात जीएम का स्क्वायर बराबर A M into H M. इसको हल, या तो इसको और सरल करेंगे तो जीएम बराबर क्या हो जाएगा, under root A M into H M. ठीक, तो ये संबंध हुआ ए एम, जी एम और एच एम में। उदाहरण देखते हैं, दो परीक्षणों का समांतर माध्य 127.5 है और उनका गुणोत्तर माध्य 60 है। तो पूछा क्या गया है, दोनों परीक्षण क्या होंगे, और दूसरा एच एम मतलब हरात्मक माध्य, हार्मोनिक मीन क्या होगा उसका। तो दिया गया है दो परीक्षणों का औसत माध्य, तो दोनों परीक्षण मान लिया, पहला परीक्षण एक्स वन है, दूसरा, या मान लिया एक्स है पहला परीक्षण, दूसरा वाई है। ठीक, तो जब दो वैल्यूज दी हो तो उनका समांतर माध्य कितना हो जाएगा, इसका अपान टू, दिया कितना है एक सौ सत्ताईस दशमलव पाँच, तो एक्स प्लस वाई कितना हो जाएगा, दो गुणे एक सौ सत्ताईस दशमलव पाँच अर्थात दो सौ पचपन। ठीक, दो सौ पचपन, ये हमारा एक समीकरण मान लीजिए इसको। गुणोत्तर माध्य कितना दिया हुआ है दोनों प्रेक्षणों का, साठ दिया हुआ है। गुणोत्तर माध्य का सूत्र क्या होता है, अंडर रूट, दोनों पर, दो परीक्षण है तो रूट में मतलब कि यहाँ पर दो लिख सकते हैं, दो नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा। अंडर रूट जब टू का रहता है तो हम यहाँ पर दो नहीं लिखते हैं। ठीक, तो root X Y equal to sixty, ठीक है ना। तो एक्स वाई इक्वल टू कितना हो जाएगा, साठ का स्क्वायर कर देंगे, एक्स वाई का स्क्वायर करेंगे तो साठ का स्क्वायर हो जाएगा, तो ये छत्तीस सौ हो जाएगा, है ना। तो हम इसको दूसरा सूत्र मान लेंगे, दूसरा समीकरण मान लेंगे। तो x प्लस वाई और एक्स वाई आ गया। अब हमको यदि x और y मान ज्ञात करना हो तो हमको x माइनस वाई ज्ञात करना होगा। तो x माइनस वाई ज्ञात करने के लिए इस सूत्र का इस्तेमाल करेंगे। तो x माइनस वाई ज्ञात करने के लिए हम इस सूत्र का इस्तेमाल करेंगे, x माइनस वाई बराबर रूट एक्स प्लस वाई का whole square minus four X Y. ठीक है, x प्लस वाई हमको पता ही है दो सौ पचपन है, ठीक, और एक्स वाई का मान भी पता है छत्तीस सौ है, इसको पुटअप कर देंगे तो ये रूट पचास हज़ार छः सौ पच्चीस आ जाएगा। एक्स माइनस वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पचास हज़ार छः सौ पच्चीस का रूट से बाहर निकालेंगे तो ये दो सौ पच्चीस आ जाएगा, है ना। तो हमको x प्लस वाई और x माइनस वाई दोनों मिल गया, तो x प्लस एक्स और y की वैल्यू ज्ञात हो जाएगी यहाँ से, x प्लस वाई बराबर दो सौ पचपन और x माइनस वाई बराबर दो सौ पच्चीस है। तो यहाँ पर हम हल कर लेंगे, x का मान 240 और y का मान 15 आ जाएगा।
ठीक, तो दोनों प्रेक्षणों की संख्या हमको ज्ञात हो गई। अब हरात्मक माध्य पूछा है, हमको गुणोत्तर माध्य पता है, समांतर माध्य पता है, तो हरात्मक माध्य सूत्र से निकाल लेंगे, जो हमने सूत्र बताया जी एम का स्क्वायर बराबर A M into H M. G M हमने दिया हुआ है, गुणोत्तर माध्य कितना, ज्यामितीय माध्य साठ गुणते साठ बराबर समांतर माध्य दिया हुआ है एक सौ सत्ताईस दशमलव पाँच और हरात्मक माध्य दिया हुआ है, हरात्मक माध्य ज्ञात करना है। ठीक, तो वैल्यू पुटअप कर देंगे सबकी, तो हरात्मक माध्य इस ढंग से हमारा अट्ठाईस दशमलव तैंतीस आ जाएगा।
ये माध्य में हम क्या करते थे, जो वितरण की संख्याएँ होती थी, जो मूल्य होते थे, उनका औसत निकालते थे। मूल्यों का योग अपान जो मूल्यों की संख्या रहती थी उससे हमको माध्य मिल जाता था। लेकिन माध्यिका हम क्या करते हैं, हम वह संख्या ज्ञात करते हैं जो वितरण को दो बराबर बराबर भागों में विभाजित करती है। इसका जो अर्थ होता है वो वितरण की संख्या से होता है, वैल्यू से नहीं होता है। ठीक, तो माध्यिका वितरण की संख्याओं का वह मध्य संख्या है जो पूरे वितरण को दो बराबर भागों में विभाजित करता है। ठीक, माध्यिका मतलब अर्थ से ही मालूम चलता है मध्य का, जो मध्य में हो। तो आइए हम इनके सवालों को जो हल करेंगे तो अच्छे से इनको जान पाएंगे। व्यक्तिगत श्रेणी के लिए अगर हल करना हो तो ये व्यक्तिगत श्रेणी एक दी हुई है, पाँच आठ दस बारह पंद्रह बीस पच्चीस, ये वैल्यूज़ हैं। ठीक, सबसे पहले क्या करेंगे, सर्वप्रथम आंकड़ों को क्रमशः बढ़ते हुए अथवा घटते हुए क्रम में लिखेंगे। देखिए ये जो आंकड़े हैं पाँच आठ दस बारह पंद्रह बीस पच्चीस क्रमशः बढ़ते हुए क्रम में लिखे गए हैं। इनको हम घटते हुए क्रम में भी लिख सकते हैं, लेकिन यह व्यवस्थित क्रम होंगे। ठीक, exams में क्या पूछेगा, अव्यवस्थित तरीके से पूछेगा। उसमें पहले आठ दे दिया, फिर दस, फिर पाँच, फिर पच्चीस, फिर बीस, पंद्रह, बारह, इस ढंग से दे देगा। ठीक, तो आपको इसको व्यवस्थित क्रम में सजाना है, या तो बढ़ते क्रम में या तो घटते क्रम में। ये बहुत ही सबसे महत्वपूर्ण चरण है इसका। यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो सही माध्यिका आपको प्राप्त नहीं होगी। ठीक, दूसरे चरण में क्या करेंगे, एन प्लस वन बाई टूवा पद ज्ञात करेंगे। एन प्लस वन बाई टूवा पद ज्ञात करेंगे और जो ये पद आएगा वही माध्यिका है, जो मूल्य आएगा, ठीक, तो वही माध्यिका होगी, वही मीडियन होगा। अर्थात यहाँ पर एन इक्वल टू क्या है, सेवन, एन क्या है, मदों की संख्या है, सात है। ठीक, तो इसका, इसकी, इसका अगर माध्यिका निकालना हो, इस जो सीरीज है इसकी माध्यिका निकालनी हो तो seven plus one upon two, अर्थात चौथा पद है ना, चार आएगा ना, चौथा पद, चौथा पद क्या है यहाँ पे, बारह। ठीक, तो इसका आंसर क्या होगा, बारह हो जाएगा। सिंपल है।
यदि संख्या सम होती तो ये देखिए विषम संख्या थी, सात थी, सात धन एक आठ हो गया और दो से विभाजित होगी पूरी पूरी तरह, तो चौथा पद हमको ज्ञात हो गया। लेकिन अगर यह सम संख्या होती, जैसे आठवीं संख्या विधि होती, तब हम कैसे निकालते? तब आठ धन एक अपान टू, नौ बटे दो अर्थात चार दशमलव पाँच करना पड़ता, चार दशमलव पाँचवा पद निकालना पड़ता, है ना। तो चार दशमलव पाँचवा पद अर्थात चार और पाँच के बीच का, चौथे पद और पांचवें पद के बीच का, अर्थात बारह और पंद्रह का योग करके बाई टू कर देंगे, उसका औसत ही माध्यिका होगा। ठीक, इस इतना समझ में आया? आइए करके दिखाते हैं आपको। आठ plus one point two, four point five हुआ, है ना, फोर पॉइंट पाँचवा पद होगा, तो चौथा पद धन पांचवा पद अपान टू, चौथा पद क्या है? बारह है, पांचवा पद क्या है? पंद्रह है, इसका अपान टू कर दिया, औसत निकाल दिया, तो तेरह दशमलव पाँच ये माध्यिका आ गई। अगर एक प्रश्न और देख लें इसमें, देखिए प्रश्न दिया हुआ है, वैल्यूज़ दी हैं, चार वैल्यूज़ हैं, total number n equal to क्या है? फोर है। इसमें माध्यिका दी हुई है पाँच, इसमें माध्यिका दी हुई है पाँच, ठीक, तो वही सिंपल है। इसका माध्यिका निकालने के लिए हम क्या करेंगे, n plus one upon two, तो एन क्या है? चार है, तो फाइव बाई टू हो जाएगा, है ना, अर्थात टू पॉइंट फाइव, दो दशमलव पाँचवा पद, अर्थात दूसरा पद और तीसरे पद का औसत निकालना होगा हमका, वही माध्यिका होगी। आइए निकालते हैं। दूसरा पद क्या है? चार है। तीसरा पद क्या है? एक्स है, बाई टू कर देंगे, equal to equal to five दिया हुआ है ना, माध्यिका तो दी हुई है, हमको x की वैल्यू पूछी गई है, ठीक है ना, तो इसको हल कर लेंगे तो x इक्वल टू कितना आ जाएगा? सिक्स, यही आंसर हो जाएगा, x इक्वल टू सिक्स आ जाएगा। अब ये तो था व्यक्तिगत श्रेणी के लिए, सरल था। अब डिस्क्रीट सीरीज सीरीज में क्या करेंगे, असतत श्रेणी में निकालना हुआ माध्यिका, तो देखिए असतत श्रेणी दी हुई है, इसके लिए हम ये स्टेप फॉलो करेंगे। सबसे पहले संचयी आवृत्ति या संचयी बारंबारता निकालेंगे। इस प्रश्न के द्वारा हम संचयी बारंबारता निकालना भी सीखेंगे। उसके बाद वही same n plus one by टूवा पद ज्ञात करेंगे, लेकिन यहाँ पे एन दिया हुआ नहीं है। एन हमने आपको पहले ही बताया था, एन जब डिस्क्रीट सीरीज में एन बराबर ही होता है सिग्मा एफ, अर्थात बारंबारताओं का योग ही मदों की संख्या होती है। तो एन यहाँ पे सिग्मा एफ मतलब इनको जोड़ लेंगे तो वही आपका एन हो जाएगा, ठीक है। जो मूल्य आएगा वही मीडियन होगा।
तो इसका मीडियन निकालना हुआ तो सबसे पहले हम सी एफ निकालेंगे। सी एफ निकालने के लिए क्या करेंगे, सी एफ निकालने के लिए हम यहाँ पे सी एफ का एक कॉलम बनाएंगे और सी एफ निकालेंगे, संचयी बारंबारता। तो इसमें सिर्फ इस पे ध्यान आप दीजिए सी एफ निकालते वक्त, इससे कोई मतलब नहीं है वैल्यूज से, सिर्फ बारंबारताओं से मतलब है। सी एफ निकालने, संचयी बारंबारता है। सबसे पहले इस पद को लिख लेंगे, जैसे है तीन है, अब इसको तीन को चार से ऐड करेंगे सात हो जाएगा, सात को चार से ऐड करेंगे ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह को पाँच से ऐड करेंगे सोलह हो जाएगा, सोलह को चार से ऐड करेंगे बीस हो जाएगा, बीस को तीन से ऐड करेंगे तेईस हो जाएगा, तेईस को दो से ऐड करेंगे पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस को दो से ऐड करेंगे तो सत्ताईस हो जाएगा। ठीक है ना। तो इस तरह से संचयी बारंबारता निकालेंगे। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, जो इनका योग होगा, ठीक, बारंबारताओं का योग, संचयी बारंबारता में अंतिम पद वही संख्या होनी चाहिए, अर्थात इनका योग भी सत्ताईस होना चाहिए और संचयी बारंबारता में जो इनका, जो अंतिम संख्या होगी वो सत्ताईस होगी। ठीक, तो देखिए इस तरह से हमारा बन जाएगा, एक कॉलम और बन जाएगा सी एफ का, जैसा मैंने बताया वो ढंग से लिख लेंगे। अब यहाँ पे n equal to twenty seven है तो हम निकाल लेंगे वही सूत्र, twenty seven plus one upon two, अर्थात चौदहवां पद है ना। तो यहाँ पे चौदहवां पद क्या है, चौदहवां पद क्या है यहाँ पे देखिए, चौदहवां पद क्या है, तीन पद यहाँ तक, ठीक, यहाँ तक सात पद हुए, यहाँ तक ग्यारह पद हुए, है ना, ग्यारह पद हुए। अब ग्यारह के बाद जितने पद हैं सोलह तक यहाँ पर आएंगे, बारह से लेकर सोलह तक, तो बारह से लेकर सोलह तक की वैल्यू कितनी होगी, बारह होगी, तो यही वैल्यू उत्तर होगी इसका। ठीक है ना। एक बार और समझा देते हैं आपको। हमको चौदहवां पद निकालना है, चौदहवां पद निकालना है, ठीक है। तो तीन पद तक तो यही हो गया, पाँच, तीन चार सात, सात पद तक आठ, बाकी के जो अगले पद हैं सात से लेकर ग्यारह तक वहाँ दस होगा, ग्यारह से लेकर सोलह तक बारह। हमको निकालना कितना है, चौदहवां पद निकालना है, तो चौदहवां पद इसी में आएगा ना, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, बारह होगी। अब तो समझ में आ गया होगा आपके।
अगर n इक्वल टू अट्ठाईस होता, अर्थात ये अट्ठाईस होता, तब क्या होता? तब चौदह दशमलव पाँचवा पद हमको निकालना होता। तो चौदह दशमलव पाँचवा पद भी बारह ही होता, क्योंकि वो बारह से सोलह तक जितने पद हैं उनकी वैल्यू कितनी आएगी? बारह ही है। बारह से सोलह तक जितनी वैल्यूज आएंगी उनकी उनकी वैल्यू कितनी होगी? बारह होगी, जितने पद होंगे। ठीक, अब आपको संचयी बारंबारता का मतलब समझ में आ रहा होगा। अच्छा, यदि n इक्वल टू थर्टी टू होता तब क्या करते? n इक्वल टू थर्टी टू होता तो हमको बत्तीस दशमलव बत्तीस धन एक बाई टू अर्थात सोलह दशमलव पाँचवा पद निकालना होता, सोलह दशमलव पाँचवा पद निकालना होता, तो अर्थात सोलहवां पद और सत्रहवां पद का योग अपान टू करना पड़ता। तो यहाँ पे सोलहवां पद कहाँ तक है? सोलहवां पद क्या है? बारह। सत्रह से लेकर बीस तक क्या है वैल्यू? पंद्रह है। तो बारह धन पंद्रह का योग करके अपान टू कर देंगे, सीधी सी बात है। तो बारह प्लस पंद्रह अपान टू इक्वल टू तेरह दशमलव पाँच। मैं आपको बहुत ही व्यवहारिक तरीके से बता रहा हूँ, कोई कठिन शब्द यूज़ नहीं कर रहा हूँ इसीलिए। तो आशा है आपको समझ में आ रहा होगा। अब कंटिन्यूअस सीरीज के लिए अर्थात सतत श्रेणी के लिए कैसे निकालेंगे, तो उसमें आपको थोड़ा सा इसमें सूत्र एक याद करना होगा। चलिए देखते हैं। उसी तरह संचयी आवृत्ति नहीं दिख दी रहेगी, मैंने इसमें ऐड कर दिया है। सबसे पहले संचयी आवृत्ति ज्ञात करेंगे, यहाँ तक आपको दिया रहेगा exams में, ठीक है। हो सकता है संचयी आवृत्ति भी दी रहती है कहीं कहीं, अगर नहीं दी रहती तो उसको निकालना पड़ेगा आपको माध्यिका निकालने के लिए कंटिन्यूअस सीरीज में। जीरो टू टेन इंटरवल में बारंबारता चार है। जैसा कि संचयी आवृत्ति हमने निकालने की आ, आपको तरीका बताया, चार को लिख लेंगे, चार पाँच नौ, नौ दस उन्नीस, उन्नीस तीन बाईस, बाईस चार छब्बीस, ठीक है ना, छब्बीस दो अट्ठाईस, अट्ठाईस दो तीस, ठीक, इस तरह से लिख लिया आपने, सी एफ निकाल लिया। अब एन अपान टूवा पद ज्ञात करिए। उसमें हम क्या करते थे, एन प्लस वन बाई टूवा पद ज्ञात करते थे, लेकिन यहाँ पे हम एन बाई टूवा पद ज्ञात करेंगे, ठीक। तो एन क्या होगा यहाँ पे, same F equal sigma F equal to तीस है, इनका जोड़ क्या है, बारंबारताओं का योग थर्टी है, यही हमारा एन है, तो थर्टी बाई टू हो जाएगा, है ना, एन प्लस टूवा पद हो जाएगा, मतलब पंद्रहवां पद। तो पंद्रहवां पद क्या होगा, पंद्रहवां पद क्या होगा, चार तक यहाँ हो गया, नौ तक यहाँ हो गया, तो पंद्रहवां पद कहाँ आएगा, उन्नीस वाले में आएगा, अर्थात टेन यहाँ, यहाँ तक आएगा, है ना, बीस से तीस। तो ये हमारा क्या हो गया, ठीक है ना। तो 20 से 30 हमारे क्या हो गया, यही मीडियन क्लास हो गया हमारा, यही इसी यही जो वैल्यू होगी यही मीडियन क्लास हमको एन प्लस टू पद मिल गया, है ना। तो उसके बाद क्या करेंगे, इस सूत्र को आप तैयार कर लीजिए, माध्यिका equal to L one plus N by two minus C upon F into I, जहाँ पर एल वन क्या है, माध्यिका जो मीडियन क्लास है उसकी निम्न सीमा, अर्थात निम्न सीमा 20 होगी इसकी, उच्च सीमा 30 होगी, है ना। तो मीडियन क्लास की निम्न सीमा, एन वन क्या है, एन क्या है, सिग्मा एफ जो हमने आपको बताया, है ना। और सी क्या है, मीडियन क्लास के ठीक पहले वाले क्लास की संचयी आवृत्ति। मीडियन क्लास इसमें क्या हमने निकाला, 20 से 30, इसके ठीक पहले वाले क्लास की आवृत्ति कितनी थी, संचयी आवृत्ति कितनी थी, 9 थी, है ना। ठीक पहले वाले क्लास की संचयी आवृत्ति निकालनी है, है ना। उसके बाद एफ मीडियन क्लास की आवृत्ति, जो मीडियन क्लास है 20 30, इसकी आवृत्ति कितनी है, 10 है। और आई अर्थात मीडियन क्लास का क्लास इंटरवल, क्लास इंटरवल निकालने के लिए हम क्या करेंगे, 30 में से 20 घटा देंगे, अ, हाँ 30 में से 20 घटा देंगे, वही क्लास इंटरवल 10 आ गया, है ना। तो इस तरह से इस सूत्र में हम पुटअप कर देंगे तो हमारा, हमारी माध्यिका हमको मिल जाएगी। ठीक, आइए देखते हैं क्या करेंगे। N by two equal to तीस बटे दो अर्थात पंद्रहवां पद, पंद्रहवां पद ज्ञात हो गया हमको, है ना, अर्थात मीडियन क्लास ज्ञात हो गया। पंद्रहवां पद जो होगा वही मीडियन क्लास होगी। 20 से 30, L one equal to twenty, C equal to nine, F equal to ten, I equal to ten, जैसा मैंने आपको ऊपर बताया। ठीक, इसमें पुटअप कर दिया तो वैल्यू हमारी 26 आ गई। एन बाई टू यहाँ पर थर्टी अपॉन टू करेंगे तो पंद्रह आ जाएगा। सी की वैल्यू नाइन थी, ये जो मीडियन क्लास है उसके ठीक पहले वाले क्लास की संचयी आवृत्ति है, है ना। एफ क्या है, मीडियन क्लास की आवृत्ति है, ठीक। और आई क्या है, क्लास इंटरवल है मीडियन क्लास का। तो एम माध्यिका हमारी 26 आ गई। तो इस तरह से माध्यिका हम माध्यिका तीनों सीरीज में माध्यिका कैसे निकालेंगे उस तरीके को हमने सीखा। अब बहुलक ज्ञात करेंगे, Mod.
बहुलक एक प्रकार का औसत है जो मदों की आवृत्तियों पर निर्भर करता है, जिस मद की आवृत्ति सबसे ज़्यादा रहेगी, ठीक है ना, किस मद की आवृत्ति, जिस मद की आवृत्ति सबसे ज़्यादा रहेगी। जैसे हमको पूछना हुआ कि लखानी के सबसे ज़्यादा जूते बिके, ठीक, या हमने कहा कि लखानी के आठ नंबर के जूते सबसे ज़्यादा बिके, इसका अर्थ हम क्या कह रहे हैं कि आठ नंबर के जूते को खरीदने वालों की संख्या सबसे ज़्यादा रही, अर्थात आठ नंबर की बारंबारता सबसे अधिक रही। तो यही बहुलक है, आठ नंबर बहुलक हो जाएगा, है ना। तो जिस मद की सर्वाधिक आवृत्ति होगी या जहाँ पर आवृत्तियों का घनत्व सर्वाधिक होगा या आवृत्तियों का घनत्व सर्वाधिक हो, उसके आसपास ही सबसे ज़्यादा जूते खरीदे गए हों, ठीक, तो वही बहुलक होगा। आइए इसको करके देखते हैं। इंडिविजुअल सीरीज में, व्यक्तिगत सीरीज में देखिए दस बारह बारह पंद्रह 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 बीस पच्चीस, सीधी सी बात है, यहाँ पर बिल्कुल समय नहीं लगाएंगे आप। सबसे ज़्यादा बारंबारता किसकी है, पंद्रह की है, तो जेड या जेड से दर्शाते हैं इसको, मॉड को। देखिए आप याद रखिए, हाँ, जो माध्य है उसको एक्स से, एक्स बार से, माध्यिका को हम एम से और मॉड को जेड से दर्शाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मॉड कितना हो जाएगा, बारंबारता जिसकी सबसे अधिक होगी क्या है, फिफ्टीन, है ना, यही आपका बहुलक हो जाएगा सिंपल से। डिस्क्रीट सीरीज में क्या करेंगे, यहाँ भी वही है, बारंबारता देखेंगे सबसे ज़्यादा जिसकी रहेगी। तो यहाँ पे क्या देखते हैं, सबसे ज़्यादा बारंबारता किसकी है, आठ की है, है ना, पंद्रह बार बारंबारता है इसकी, तो हमारा जो बहुलक होगा वो आठ हो जाएगा। अब यदि ये दिया रहता, यहाँ पर आठ की जगह पंद्रह दिया रहता, वही हमने सीरीज यहाँ पर लिखी है, लेकिन अगर यहाँ पे आठ की जगह आठ जब था तब तो हमारा आंसर सीधे सीधे जेड इक्वल टू एट आ गया, ठीक है ना, फिफ्टीन जब था, ठीक, इसकी बारंबारता सबसे अधिक थी। लेकिन लेट अस सपोज that ये भी पंद्रह होता और ये भी पंद्रह है, तब हम क्या करते, तब हमने जो बताया कि जिस जहाँ पे डेंसिटी सबसे ज़्यादा हो, घनत्व सबसे ज़्यादा हो, घनत्व के लिए हम क्या करेंगे, तो ऐसे सवालों में हम डेंसिटी निकालेंगे, डेंसिटी निकालेंगे। देखिए जब पंद्रह दिया हुआ था सबसे ज़्यादा था, तो हमको आसानी से हमने उस आंसर को निकाल लिया कि आठ की बारंबारता सबसे अधिक है, पंद्रह है, ठीक। सभी वैल्यूज़ में आठ की बारंबारता सबसे अधिक थी तो उसका आंसर तो आठ हो गया। लेकिन अगर आठ की जगह यहाँ पर पंद्रह होता, आठ नौ होता, आठ नौ के फिफ्टीन होता, तब इन दोनों की बारंबारता सेम थी, आठ की भी पंद्रह बारंबारता आ रही थी और दस की भी पंद्रह बारंबारता आ रही थी, है ना। तो ऐसे सवालों में हम क्या करेंगे, घनत्व निकालेंगे कि आठ की जो वैल्यू है उसका घनत्व कितना है। अर्थात इसमें हम क्या करेंगे, आठ की जो बारंबारता है उसके एक पहले की बारंबारता और एक बाद की बारंबारता, इन तीनों को जोड़ देंगे। इसी तरह दस की बारंबारता में एक पहले की बारंबारता को एक बाद की बारंबारता को जोड़ देंगे, तो जिसकी अधिक होगी यही कहा जाएगा उसका घनत्व अधिक है, अर्थात वही हमारा Mod या बहुलक है। ठीक, तो यहाँ पे हमने वही किया है। देखिए घनत्व निकाला है आठ, तो आठ का घनत्व क्या हो जाएगा, दस धन पंद्रह धन पंद्रह, इसको इसको हम मिटा देते हैं, ठीक। दस धन पंद्रह धन पंद्रह बराबर चालीस हो जाएगा, आठ की बारंबारता चालीस आ जाएगी। घनत्व बारंबार घनत्व कहिए इसको, ठीक, बारंबारताओं का घनत्व। और दस की बारंबारताओं का घनत्व अगर निकालेंगे तो ये पंद्रह धन पंद्रह धन सिक्स है ना, अर्थात पंद्रह पंद्रह तीस धन छः छत्तीस। तो यहाँ पे हमारी वैल्यू कितनी आ गई, बहुलक कितना आ गया, आठ, क्योंकि आठ का घनत्व चालीस आ रहा है, दस का घनत्व छत्तीस आ रहा है। तो ऐसे सवालों में हम इस तरह हल करेंगे। अब नेक्स्ट सतत श्रेणी के लिए, कंटिन्यूअस सीरीज के लिए, यहाँ भी हम सबसे पहले सी एफ निकालेंगे, अर्थात संचयी बारंबारता निकालेंगे। फिर Mod क्लास ज्ञात करेंगे। Mod क्लास आसानी से ज्ञात हो जाएगा, जिसकी बारंबारता सबसे अधिक रहेगी या घनत्व जिसका सबसे अधिक रहेगा, हमने बात बताया आपको तरीका, ठीक। तो Mod क्लास ज्ञात होगा। फिर Mod का ये सूत्र है, इसको आप याद कर लीजिए। Mod का सूत्र, Mod अर्थात जेड बराबर L one plus M F M minus F one by two F M minus F one minus F two गुणित आई, ठीक। यहाँ पर एल वन क्या हो जाएगा, Mod क्लास की निम्न सीमा हो जाएगी। एफ एम क्या होगा, Mod क्लास की आवृत्ति हो जाएगी, ठीक। एफ वन क्या है, Mod क्लास के ठीक पहले वाले क्लास की आवृत्ति या बारंबारता। और एफ टू क्या है, एफ टू ठीक बाद वाले क्लास की बारंबारता और आई क्या है, Mod क्लास का क्लास इंटरवल, ठीक, वर्ग अंतराल, ठीक। आइए देखते हैं, जैसे ये दिया हुआ है, इसमें मैंने सी एफ पहले से लिख लिया है। जीरो से टेन तक बारंबारता आठ है, दस से बीस तक पंद्रह है, बीस से तीस तक बीस, इस ढंग से दी हुई है। तो हमने संचयी बारंबारता निकाल ली, हाँ संचयी बारंबारता निकाल ली। अब हम Mod क्लास ज्ञात करेंगे। Mod निकालने के लिए हम जानते हैं सबसे ज़्यादा जिसकी बारंबारता रहेगी, तो सबसे ज़्यादा बारंबारता क्या है, पचपन है, किसकी है, चालीस से पचास। तो Mod क्लास हमारा क्या हो गया, चालीस से पचास हो गया, है ना, चालीस से पचास हो गया। इसकी निम्न सीमा मतलब एल वन क्या हो गई, चालीस हो गई, एल वन चालीस हो गई। एफ एम मतलब Mod क्लास का बारंबारता कितनी हो गई, पचपन है, है ना, पचपन हो गई। एफ वन मतलब ठीक पहले वाले क्लास की बारंबारता चालीस हो गई। एफ टू मतलब ठीक पह-, ठीक बाद वाले क्लास की बारंबारता पैंतीस हो गई। I equal to ten, class interval पचास में से चालीस गए, दस, दस है क्लास इंटरवल। अब इसी को यहाँ पर पुटअप कर देना है, इसको इस, इन वैल्यूज़ को यहाँ पर पुटअप कर देना है। तो पुटअप करिए, चालीस धन पचपन माइनस चालीस upon two into fifty five minus चालीस minus thirty five into ten. इसको हल कर लेंगे इस ढंग से, तो हमारा तीन सौ दस अपान सेवन बराबर चौवालीस दशमलव अट्ठाईस, ये हमारे, अ, हमारा बहुलक आ जाएगा। तो इस तरह से हमने Mean, Median, Mod तीनों देख लिए, तीनों के सवाल कैसे पूछे जा सकते हैं, और जितने सवाल पूछे गए हैं आज तक मैं सब हल करा दूंगा, उससे आपको बहुत ही क्लियर हो जाएगा। तीनों में संबंधों पर भी सवाल आते हैं। दो तरह के वितरण होते हैं, देखिए, एक सममित होता है, एक असममित वितरण, अर्थात एक विषम, अ, वितरण होता है, एक सममित विक-, वितरण होता है। तो ये वितरण क्या है मैं आपको एक ग्राफ में समझा दूंगा। अभी आप केवल इन ती-, दो तीनों में संबंध, अ, समझिए। विषम वितरण की स्थिति में Mod बराबर, ये फॉर्मूला याद रखिए, Mod बराबर तीन गुणते मीडियन माइनस टू गुणते Mean, अर्थात बहुलक बराबर तीन गुणित माध्यिका माइनस दो गुणित माध्य। इसमें से दो दिए रहेंगे, एक की वैल्यू पूछी जाएगी, या बहुलक माध्यिका दिया रहेगा माध्य पूछा जाएगा, माध्य माध्यिका दिया रहेगा बहुलक पूछा जाएगा, या, अ, माध्य और बहुलक दिया जाएगा माध्यिका पूछी जाएगी।
है, तो इस सूत्र को याद रखिए। विषम वितरण की स्थिति में होगा, ये सवाल में जरूर ध्यान दीजिएगा, विषम दिया है कि सममित वितरण। सममित वितरण में तीनों इक्वल होंगे, सममित वितरण में माध्य, माध्यिका और बहुलक तीनों बराबर होंगे। तो जैसे एक सवाल देख लेते हैं, इस तरह से सवाल आएगा कि एक विषम वितरण में बहुलक पाँच तथा माध्य दस है, तो इस वितरण की माध्यिका क्या होगी? सूत्र हमने बताया, बहुलक बराबर तीन गुणित माध्यिका माइनस दो गुणित माध्य। तो बहुलक कितना दिया है? पाँच दिया है, पाँच रख लिया बहुलक के स्थान पे। तीन गुणित माध्यिका हमको निकालना है माइनस दो गुणित माध्य, माध्य कितना दिया है? दस दिया है। तो five equal to three M minus twenty, three M equal to क्या हो जाएगा? बीस उस तरफ चला जाएगा, प्लस में हो जाएगा बीस पाँच पच्चीस। तो M three M equal to twenty five, तो M equal to twenty five upon three, तो ट्वेंटी फाइव अपान थ्री हमारा उत्तर हो जाएगा। आशा है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।